वकील हसन ने सुरंग से मजदूरों को बचाया, इसकी जानकारी नहीं थी। बुलडोजर एक्शन पर DDA का बयान, घर गिराने को सही ठहराया। DDA ने कहा कि अभियान से पहले या उसके दौरान किसी भी समय DDA अधिकारियों को उत्तराखंड की सिलक्यारा टनल में फंसे मजदूरों के रेस्क्यू ऑपरेशन में रैट माइनर वकील हसन के हालिया योगदान की जानकारी नहीं थी। देर शाम जब इस बात का पता चला तो DDA के अधिकारियों ने वकील हसन और उनके परिवार के लिए आश्रय की वैकल्पिक व्यवस्था करने के बाद मौके पर जाकर उनसे संपर्क किया। उत्तरकाशी की सिलक्यारा टनल से 41 जिंदगियां बचाने वाले रैट माइनर वकील हसन का आशियाना दिल्ली विकास प्राधिकरण DDA ने बुधवार 28 फरवरी को गिरा दिया था। ऐसे आरोप रैट माइनर की ओर से लगाए गए थे। इस पर हल्ला मचने के बाद DDA ने अपनी सफाई पेश की है। DDA ने कहा कि 2016 में दिल्ली विकास प्राधिकरण ने अतिक्रमण हटाओ अभियान के दौरान खजूरी खास गांव में खसरा नंबर दो सौ सैंतालीस बटा एक से अपने तीन भूमि पार्सल को अतिक्रमण से मुक्त कराया था। फिर 2017 में DDA ने निरीक्षण के दौरान पाया कि वकील और गोयल नाम के व्यक्तियों ने फिर से तीन जमीनों में से दो पर अतिक्रमण कर रहे थे। इस गंभीर उल्लंघन की पुलिस को सूचना दी गई, लिहाजा DDA ने जून 2018 के लिए निर्धारित अतिक्रमण हटाओ कार्यक्रम शुरू कर दिया। हालांकि टीम जब अतिक्रमण हटाने के लिए पहुंची तो उसे काफी चुनौतियों का सामना करना पड़ा। अतिक्रमणकारियों के रूप में पहचाने जाने वाले परिवार ने इसका विरोध किया। DDA ने बताया कि अतिक्रमण की अनुमति देने के लिए दोषी अधिकारियों से स्पष्टीकरण भी मांगा गया था। DDA का कहना है कि सितंबर 2022 और दिसंबर 2022 में फिर से अतिक्रमण हटाने की योजना बनाई गई थी। अभियान के प्रयासों को एक बार फिर परिवार की महिलाओं ने विफल कर दिया, खुद को शारीरिक नुकसान पहुंचाने का प्रयास किया और परिसर के भीतर खुद को रोककर आत्मदाह की धमकी दी। प्राधिकरण ने कहा कि DDA द्वारा संबंधित अवैध संपत्ति को गिराने की बात वकील हसन और उनके परिवार की जानकारी में थी। 2022 में अतिक्रमण हटाने के प्रयास के समय यह भी पता चला कि दो अतिक्रमणकारियों में से एक यानी गोयल ने अतिक्रमण के अपने हिस्से के लिए अदालत से विध्वंस के खिलाफ कानूनी रोक प्राप्त कर ली थी।
जिस स्थल पर विध्वंस किया गया है, उसके आसपास का अवैध निर्माण श्रीराम कॉलोनी, राजीव नगर के अंतर्गत आता है, जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली, अनधिकृत कॉलोनियों में निवासियों के संपत्ति अधिकारों की मान्यता विनियम 2019 के तहत अधिसूचित है। वकील हसन से अवैध निर्माण खाली करने को कहा। DDA ने कहा कि अतिक्रमण को हटाने के लिए 28 फरवरी 2024 को एक अभियान चलाया गया था, जिसके लिए DDA द्वारा पुलिस से सहायता भी मांगी गई थी। 28 फरवरी को DDA की टीम स्थानीय पुलिस के साथ मौके पर पहुंची। इस दौरान रैट माइनर वकील हसन के परिवार को सूचित किया और उनसे अतिक्रमित क्षेत्र को खाली करने का अनुरोध किया। वकील को अतिक्रमित संरचना से अपना सामान हटाने के लिए पर्याप्त समय देने के बाद DDA द्वारा अवैध निर्माण को गिरा दिया गया। रैट माइनर के योगदान की जानकारी नहीं थी। DDA ने कहा कि अभियान से पहले या उसके दौरान किसी भी समय DDA अधिकारियों को उत्तराखंड की सिलक्यारा टनल में फंसे मजदूरों के रेस्क्यू ऑपरेशन में रैट माइनर वकील हसन के हालिया योगदान की जानकारी नहीं थी। देर शाम जब इस बात का पता चला तो DDA के अधिकारियों ने वकील हसन और उनके परिवार के लिए आश्रय की वैकल्पिक व्यवस्था करने के बाद मौके पर जाकर उनसे संपर्क किया। वकील हसन ने प्रस्तावित किसी भी राहत का लाभ उठाने से इनकार कर दिया और उसी स्थान पर या उसी के आसपास किसी भी स्थान पर एक स्थायी घर की मांग की विवाद खत्म करने के लिए DDA के वरिष्ठ अधिकारियों ने भी हस्तक्षेप किया और देर रात साइट पर गए, लेकिन समाधान नहीं निकला। DDA ने कहा कि वकील हसन को यह पता था कि इस अतिक्रमण को पहले 2016 में हटा दिया गया था और उसने 2017 में जमीन पर फिर से अतिक्रमण कर लिया था। अभियान में किसी को टारगेट नहीं किया। दिल्ली विकास प्राधिकरण ने कहा कि यह अतिक्रमण हटाने का नियमित अभियान था। DDA ने किसी विशेष व्यक्ति को टारगेट नहीं किया है। सिलक्यारा टनल में फंसे मजदूरों को बचाने में वकील हसन के योगदान के बारे में जानने के बाद DDA ने परिवार की मदद के लिए हाथ बढ़ाया। DDA ने इस बात पर जोर दिया कि वकील हसन का अतिक्रमण गैरकानूनी था। साथ ही कहा कि DDA का अभियान गैर भेदभावपूर्ण है। DDA कानून को बनाए रखने और अदालती आदेशों के अनुसार आगे के अवैध निर्माणों को रोकने के लिए प्रतिबद्ध है। हालांकि वकील हसन के योगदान के प्रति सहानुभूति दिखाते हुए उनके परिवार की सहायता करने के लिए भी प्रतिबद्ध हैं।